दोस्तों, आज से 30 साल पहले प्रोफेसर Samuel P. Huntington ने एक बहुत ही मुतनाज़ मकाला 1993 में फॉरेन अफेयर्स में शाया किया था। इस मकाले का उन्वान था Clash of Civilisation, जिसका मतलब है तहज़ीबों के दरमियान तसादुम। और यह आर्टिकल बहुत ही अहम था। इसने आलमी सियासत में चीज़ों के देखने का नज़रिया बदल दिया। और सबसे दुख की बात यह है कि इस तरह की तहरीरों की वजह से दुनिया में दूरियां बढ़ी हैं और तफरीका अंगेज़ी, जिसको कहते हैं पोलराइजेशन, और सोसाइटी में डिवीज़न जो है वो बढ़ा है। और ख़ासकर Islam और Muslim मुआशरे, Muslim सोसाइटी के बारे में लोगों के जहन में तासुब यानी प्रिजुडिस बढ़ गए हैं। तो इन तमाम बातों को जहन में रखकर मैंने इनकलाब अखबार में आज के रोज़ यानी 2 मई 2023 को प्रोफेसर Huntington के उस मकाले को फिर से दोबारा पढ़ा है और मैंने उसके बारे में चर्चा भी किया है। और इस मज़मून में मैंने यह दिखलाने की कोशिश की है कि क्यों इस तरह की जो तहरीर है, इस तरह की जो सोच और फ़िक्र है, उसका मुदल्लल जवाब इल्मी तरीके से देने की ज़रूरत है। क्योंकि हमारी जो समझदारी है वो ये है कि दुनिया की तरक्की में तमाम तहज़ीबों का, तमाम कौमों का, दुनिया के तमाम ख़ित्तों का बराबर का रोल रहा है। तो इन्हीं तमाम मौज़ूआत को मद्देनज़र रख के मैंने इनकलाब अखबार में आज के रोज़ यानी 2 मई 2023 को यह मज़मून तहज़ीबों के तसादुम की यह तफरीका अंगेज़ी के उन्वान से शाया किया है। मैं चाहता हूँ कि मैं उसको, इस मज़मून को मैं आपके सामने पढ़ूँ।
सियासियात, बैनुल अक़वामी और सामरी मुतालात के हलक़े में अमरीकी दानिश्वर प्रोफेसर Samuel P. Huntington एक बड़ा नाम है। प्रोफेसर Huntington ने अपनी ज़िंदगी का बड़ा हिस्सा हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के इंटरनेशनल सेंटर में बतौर डायरेक्टर गुजारा। तहकीकी और तसनीफ़ी कामों के अलावा उन्होंने बहुत सारे नौजवान स्कॉलर्स की इल्मी रहनुमाई की, जो आज आलमी सतह पर राय अम्मा को मुतासिर कर रहे हैं और पॉलिसी साजी में अहम रोल अदा कर रहे हैं। हालांकि प्रोफेसर Huntington ने जमहूरियत, फ़ौज और रियासत के ताल्लुकात, सियासी निज़ाम जैसे कई अहम मौज़ूआत पर किताबें और मकाले शाया किए, मगर उनको सबसे ज़्यादा मकबूलियत तहज़ीबों के तसादुम के उन्वान से शाया उनके मकाले से मिली थी। आज से ठीक तीस साल कबल अमरीका के मशहूर जरीदा फॉरेन अफेयर्स में यह मकाला शाया किया था, जिस पर खूब बहस हुई। तीन साल बाद प्रोफेसर Huntington ने अपने काम को आगे बढ़ाया और इसी उन्वान से एक मोटी किताब लिख डाली। आज हम उनकी इसी तहरीरों पर गुफ्तगू करने की इजाज़त चाहते हैं, क्योंकि इस तसनीफ़ ने आलमी दुनिया को सकाफ़ती और मजहबी ख़ुतूत पर तकसीम कर डाला और तहज़ीबों के दरमियान गलत फहमियाँ बढ़ाईं। बिलखसूस Islam और Muslim मुआशरे की शबीह मस्ख करने की कोशिश की गई और इस्लामोफोबिया की आग में तेल डाला गया। अगर इन गलत फहमियों का इजाला करना है तो प्रोफेसर Huntington और उन जैसे स्कॉलर्स की तहरीरों का मुदल्लल इल्मी जवाब देना होगा। प्रोफेसर Huntington का दावा है कि सर्द जंग के ख़ात्मे के बाद आलमी सियासी निज़ाम बदल रहा है और अब तसादुम के असबाब सकाफ़ती बन गए हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि साबिका दौर में तसादुम की वजूह कौमी रियासतों के दरमियान इख्तलाफात थे, वहीं सर्द जंग के दौरान नज़रियाती इशूज़ पे कशीदगी देखी गई, मगर आने वाले दौर में लड़ाइयों के बुनियादी असबाब कल्चरल होंगे। तहज़ीबों के तसादुम से मुतालिक मफरूज़ा पेश करते हुए उन्होंने कहा कि नए दौर में दुनिया भर में तसादुम की बुनियादी वजूह न तो नज़रियाती इख्तलाफ हैं और ना ही इक़्तिसादी मसाइल हैं, बल्कि नए दौर में इंसानियत के माबैन झगड़े के गालिब असबाब कल्चरल हैं। वह आगे लिखते हैं कि जहां आलमी सियासत में कौमी रियासत का कलीदी रोल बरकरार रहेगा, वहीं अब कश्मकश तहज़ीबों के दरमियान होगी, यानी एक ख़ास तहज़ीब से वाबस्ता कौमी रियासतों का ग्रुप दूसरी तहज़ीबों के गिरोह से टकराएगा। इन बातों का इख्तसार यह है कि तहज़ीबों के माबैन तसादुम ही आलमी सियासत की बड़ी हकीकत हो चुकी है। इतना ही नहीं, प्रोफेसर Huntington ने दुनिया को मुख्तलिफ तहज़ीबों में तकसीम किया है, जैसे मगरबी तहज़ीब, कन्फ्यूशियसी तहज़ीब, जापानी तहज़ीब, इस्लामिक तहज़ीब, हिंदू तहज़ीब, स्लाव ऑर्थोडॉक्स तहज़ीब, लातीनी अमेरिकी तहज़ीब और अफ्रीकी तहज़ीब। उनकी तहरीर में मगरबी और ईसाई तहज़ीब की बालादस्ती के हक़ में तास्सुब देखा गया है, वहीं इस्लामिक तहज़ीब का खौफ पैदा किया गया है। अलावा अज़ीन गैर मगरबी तहज़ीबों की खिदमत और हसूलियाबी और तहज़ीबों के माबैन आपसी मेल जोल को नज़रअंदाज किया गया है। इसके बाद प्रोफेसर Huntington मगरबी दुनिया को मुतनब्बे किया है कि दुनिया में सकाफ़ती और मजहबी शऊर न सिर्फ बढ़ा है बल्कि इसी बुनियाद पर सियासी और इक़्तिसादी गोलबंदी हो रही है। यानी उनका पैगाम मगरबी ममालिक के अरबाब इक़्तिदार को यह है कि वह गैर मगरबी तहज़ीबों के ख़िलाफ़ ख़बरदार रहें, मगर उनका सबसे बड़ा निशाना इस्लामिक और Muslim तहज़ीब है। तभी तो उन्होंने मगरबी तहज़ीब और इस्लामिक तहज़ीब के बीच बुनियादी तसादुम की बातों को बढ़ा चढ़ाकर पेश किया है। उनकी यह बात भी हरगिज़ भी काबिल कबूल नहीं हो सकती कि ईसाइयत और Islam के माबैन गुज़श्ता तेरह सौ सालों से लड़ाई चल रही है, क्योंकि तारीख़ी हकीकत यह है कि ईसाइयत और Islam के दरमियान कॉमन बातें हैं। हज़ारों बार ईसाइयों और मुसलमानों ने एक दूसरे का साथ दिया है। हज़रत अल्लामा सैयद सुलेमान नदवी ने अपनी छोटी सी किताब रहमत आलम में इस बात का जिक्र किया है कि जब अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद साहब के अहद में मुसलमानों के ख़िलाफ़ जुल्म और ज़्यादतियाँ बढ़ने लगी तो मुसलमानों ने हिजरत की। बहरे अहमर के किनारे मुकीम अफ्रीका के हब्स मुल्क के नेक ईसाई बादशाह के पास मुसलमान पहुँचे और उसने मुसलमानों की मदद की और अपने मुल्क में बड़े अमन और अमान में उन्हें रखा। हज़रत ईसा को मुसलमान भी ईसाइयों की तरह एहतराम करते हैं और उनको नबी मानते हैं। यहाँ तक कि ईसाइयत और Islam के तालीमात भी एक ही हैं, मगर तहज़ीबों के तसादुम के मफरूज़े को साबित करने की जल्दबाजी में इन तारीख़ी और ज़मीनी हकीकतों पर पर्दापोशी की गई है और Muslim और ईसाई हुक्मरानों की सियासी इख्तलाफात को हद से ज़्यादा बढ़ाकर पेश किया गया है और उन्हें तहज़ीबी तसादुम का नाम दे दिया गया है। इतनी कमज़ोरियों के बावजूद भी तहज़ीबों के तसादुम की तफरीका अंगेज़ बातें आज लोगों के अज़हान में पेवस्त हैं। अरबाब इक़्तिदार और सिक्योरिटी से वाबस्ता माहिरीन की एक बड़ी जमात प्रोफेसर Huntington की मज़कूरा दलील की पैरवी करती हैं, मगर सेकुलर और बाएं बाज़ों की जमात उनकी थियरी को खारिज कर देती है। हालांकि आज प्रोफेसर Huntington हमारे दरमियान नहीं हैं, मगर उनकी तहरीर का असर देखा जाता है। दुनिया भर में बहुत सारी हुकूमतें पॉलिसियां वज़ा करते वक्त तहज़ीबों के तसादुम के मफरूज़े से मुतासिर हैं। याद रहे कि दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो आलमी जंग इस सदी की शुरुआत में छेड़ी गई और जिसकी ज़द में लाखों मासूम लोग मारे गए, इन सब के पीछे तहज़ीबों के तसादुम का मफरूज़ा भी कार फरमा है। प्रोफेसर Huntington की तहरीर ने यह नाकाबिल कबूल दलील देने की कोशिश की है कि इस्लामी और Muslim मुआशरा जमहूरियत, सेकुलरिज्म, जदीदियत और रोशन ख्याल नज़रियात और तरक्की पसंद तहरीकों के हरीफ हैं। प्रोफेसर Huntington ने दानिस्ता तौर पर Muslim समाज को एक ही रंग में रंगने की कोशिश की है और उनके माबैन तबक़ाती निज़ाम, जिनसी गैर बराबरी, ज़ात बिरादरी पर मबनी अदम मसावात, इलाकाई और मसलकी इख्तलाफ पर पर्दा डाल दिया है। इस तरह मुसन्निफ़ ने अपनी थ्योरी को साबित करने की कोशिश में मगरिब और Islam को एक दूसरे के ख़िलाफ़ खड़ा कर दिया है। तहज़ीबों के अंदर मौजूद आपसी इख्तलाफात को गायब कर दिया गया है। मज़कूरा मफरूज़े की सबसे बड़ी खामी यह है कि इसने मगरबी दुनिया में मौजूद तबक़ाती गैर बराबरी, जिनसी अदम मसावात और नस्ली तासुब पर भी पर्दा डाल दिया है, ताकि इस तासुर को फ़रोग़ दिया जा सके कि मगरिब को असल ख़तरा Islam और Muslim ममालिक से है। प्रोफेसर Huntington की तहरीर की एक और बड़ी कमज़ोरी यह है कि उन्होंने दाखिली इख्तलाफात पर पूरी तरह से खामोशी अख्तियार कर ली है। उनकी बातों में गैर बराबरी पर मबनी बैनुल अक़वामी इक़्तिसादी निज़ाम पर भी कोई गुफ्तगू नहीं की गई है। दुनिया में अमीर गरीब की खाई बढ़ रही है, इस पर भी कोई बहस नहीं हुई है। इस तारीख़ी हकीकत को भी फरामोश कर दिया गया है कि तहज़ीबों के दरमियान ताउन इख्तलाफात के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा बड़ी हकीकत है। क्या इस बात से इनकार किया जा सकता है कि दुनिया में इल्म, तिजारत, ईजाद, साइंस की तरक्की के पीछे किसी एक कौम या एक तहज़ीब का वाहिद रोल नहीं है, बल्कि दुनिया की तमाम तहज़ीबों ने अपनी खिदमात अंजाम दी है। यहाँ तक कि यूरोप में जो निशात सानिया का दौर आया और फिर जदीदियत का उभार हुआ, उनमें भी इस्लामिक दानिश्वरों का बड़ा रोल रहा है। यूनान के बड़े बड़े मुफक्किरीन की तहरीरों को पढ़कर ही यूरोप में बेदारी आई थी और इन तहरीरों को Muslim दानिश्वरों ने अरबी में तर्जुमा करके उन्हें दफन होने से बचा लिया था। इसी तरह जदीद दौर में कई बड़ी ईजादात हुई हैं, उनमें भी Muslim दानिश्वरों की खिदमात रही है। इन बातों को जब हम नज़रों के सामने रखते हैं तो यह वाज़ेह हो जाता है कि तहज़ीबों के दरमियान तसादुम नहीं बल्कि ताउन और मुश्तरका विरासत की बात बड़ी हकीकत है।